बहुत ही परफेक्ट ट्रैप सेट हो रहा है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए इन PNB Housing Finance इस स्टॉक में। अभी न्यूज आई है कार्लाइल ग्रुप और आदित्य पुरी जी की कंपनी सेलिसबरी इन्वेस्टमेंट्स आ, ये आ, कुछ स्टेक लेने वाले हैं PNB Housing Finance इस कंपनी में। That is a very positive sign. तो इसमें ट्रैप क्या सेट हो रहा है, देखिए मार्केट ने जिस तरीके से रिएक्ट किया है इस न्यूज को, लास्ट दो दिनों में 20-20% के दो सर्किट यहाँ पे लगे हैं। और ये ऐसी जब चीजें होती है तो रिटेल इन्वेस्टर, रिटेल निवेशक जो है वो इमीडिएटली भाग जाता है, उसको लगता है भाई ये फोमो हो जाता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट की कहीं ये बस मेरे हाथ से छूट ना जाए। बट ये छूट जाए तो ही अच्छा है, मुझे ऐसा लगता है ये पर्टिकुलर जो सारे सिनारियो डेवलप हो रहा है। अब इसमें कैसा है, जो कार्लाइल ग्रुप है या फिर आदित्य पुरी जी की कंपनी है, ये जो स्टेक ले रहे हैं कंपनी में, ये अराउंड 390 रुपीज पर शेयर पे स्टेक ले रहे हैं। कितना? 390 rupees per share. Currently the stock price is at 630 rupees. कितना? 630 रुपीज। सो, अगर जो डील हो रही है उससे कम से कम 240 रुपए ये ऊपर है। अगर 400 रुपए की डील है और 240 रुपए ऊपर है, यानी 60% ऑलरेडी मार्केट ने उसको ऊपर लेके गया है मार्केट उसे। और रिटेल इन्वेस्टर को लगेगा यार यही तो मौका है, अभी तो मुझे इन्वेस्ट करना है इसमें तो। और फिर मॉर्गन स्टैनले जैसी बड़ी कंपनी उसने 600 रुपए का टारगेट भी निकाल दिया इस स्टॉक के लिए, तो हो सकता है उसकी वजह से मार्केट ने इमीडिएटली उसको पॉजिटिवली रिएक्ट किया है। बट अभी बहुत सारी चीजें होनी है इस कंपनी में, अभी तो नया इन्वेस्टर आ रहा है, सो फिर मैनेजमेंट चेंज होगा, सारी चीजें होगी। So over the longer horizon it might be a good thing for the company. But ये सोच के कि ये आ गए और इमीडिएटली आप जाके इन्वेस्ट कर रहे हो तो बहुत सारा क्लीनअप अभी बचा होगा कंपनी में करने के लिए। हाँ, एक चीज है कि पहले भी स्टॉक कुछ बहुत ज्यादा अलार्मिंग लेवल्स पे ट्रेड नहीं कर रहा था। आ, कल की जो रैली थी उसके बावजूद 10 के नीचे पी रेशियो था, आज के रैली के बाद शायद 10 के ऊपर चला जाएगा। But a lot of things need to be in order now, because अगर आप एचडीएफसी लिमिटेड अगर स्टैंड अलोन बिजनेस भी लेते हो, that particular business is also not trading at very high P ratio levels. So ये भी चीज हमें समझनी होगी। तो चीजें क्या-क्या होती है ये देखेंगे, क्या-क्या चीजें करे होती है, इंप्लीमेंट होता है, मैनेजमेंट कौन सा आता है नया या एग्जिस्टिंग रहता है, क्या होता है क्या नहीं होता है, ये सारी चीजें हमें देखनी होगी और उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेने होंगे। सिर्फ एक न्यूज आ गई और उसके पीछे हम भाग रहे और जाके इन्वेस्ट कर रहे, तो रिटेल इन्वेस्टर्स ने ये चीज अवॉइड करनी चाहिए। डेवलपमेंट्स क्या हो रहे, ओवरऑल हाउसिंग फाइनेंस इंडस्ट्री में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं, इसकी वजह से जो एक प्रीमियम कुछ कंपनीज को मिलता हुआ दिख रहा था वो अभी with this new ऑर्गेनाइजेशन कैसा रहेगा, ये सारी चीजें डेवलप होगी। तो will keep updating you on the developments, but कुछ ऐसा भाग के अरे बाप रे मौका निकल गया अब क्या होगा, ऐसी चीजें मत कीजिएगा। स्टे इन्वेस्टेड, जो आपके अर्लियर एलोकेशंस है उसके हिसाब से कुछ चेंजेस करने की इमीडिएटली जरूरत मुझे नहीं लगती। मार्केट ने बहुत ज्यादा इसे डिस्काउंट कर लिया है ऑलरेडी। सो मैं आशा करूंगा कि ये छोटा सा अपडेट आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अगर आप लोगों को लगता है कि हम अच्छा काम कर रहे हैं तो प्लीज विजिट investyadnya.in और वहां जाके आप हमारे रिसर्च प्रोडक्ट्स, Model Portfolios हो या Stock-O-Meter Plus हो या एमएफ Yadnya हो, इनको आप सब्सक्राइब कर सकते हो। कॉम्बो ऑफर्स पे discounts are quite good. So please go and visit investyadnya.in। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।